हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं ITI Exam 2024 को लेकर Date जारी कर दिया गया है। जो भी कैंडिडेट यहाँ सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और Practical का इंतजार कर रहे थे ऑल ओवर इंडिया में एनसीवीटी से, उनका फाइनली Date अब जारी कर दिया गया है। इससे पहले एसआईडी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया जा रहा था, जिन पीआरएन जनरेट किया जा रहा था। खैर सारी ये प्रोसेस हो गई है। अब आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी होगा और Date भी आ चुकी है, तो उससे पहले आप लोगों को एडमिट कार्ड की भी इंफॉर्मेशन मिलेगी और Date आपका CBT exam और Practical का एग्जाम कब है, परीक्षा कब है, वो सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले नोटिस जारी हुआ है, हम उसको दिखा देते हैं। जो ITI exam के लिए टाइम टेबल जारी हुआ है, मैंने यहाँ पे अपने टेलीग्राम चैनल Success Career में डाल दिया है और आपको लिंक हम इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे टेलीग्राम चैनल का, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग को व्हाट्सअप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रखना है, क्योंकि आपको ITI exam की तैयारी करना है, तो तैयारी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ, क्लास सबको आपको इसमें इंफॉर्मेशन मिलेगा। तो ये आपके लिए दायित्व है कि आप इसमें अपना ज्वाइन करके रखें कि आपको सारा अपडेट मिलता रहे। चलिए इस नोटिफिकेशन को हम डिस्कस कर लेते हैं कि एग्जाम Date कब रखा गया है, कैसे आपको तैयारी करना है। ठीक है, तो यहाँ से मैं ये पीडीएफ ओपन कर ले रहा हूँ, आप भी ऐसे ही ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ देखिए, ये जो Date रिलीज हुआ है 5 जून 2024 को रिलीज हुआ है डीजीटी के द्वारा। ठीक है, और यहाँ पे देखेंगे दिया हुआ है, ये सभी जितने भी प्रिंसिपल है उनको भेजा गया है, चीफ सेक्रेटरीज है सभी स्टेट राज्य के, यूनियन टेरिटरी सबको भेजा गया है। विषय क्या है, schedule of CTS main exam for session 2022-24। जो भी कैंडिडेट 2022 से 24 सेशन से थे उनकी मेन एग्जामिनेशन के लिए आईटीआई का, जो कि सेकेंड ईयर का था, ठीक है, टू इयर्स कोर्स के लिए। वैसे ही 2023 और 25 फर्स्ट ईयर और टू ईयर कोर्स है उनके लिए है। 2023-24 जिनका सेशन है उनके लिए ये एग्जाम शेड्यूल की गई है। अब यहाँ पे देखिए दिया क्या है, tentative schedule for craft training scheme all India trade test 2024 main exam for the session 2022-24 second year 2023 से 25, यानी कि मेन एग्जाम जो है ये आपका कब कंडक्ट होगा उसको देख लीजिए। यहाँ से इसको मैं छोड़ रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे कि training eligibility exam fees activity. देखिए एग्जाम देने से पहले आपको CBT एग्जामिनेशन फीस जमा करना होगा। ये आप खुद भी जमा कर सकते हैं या आईटीआई के द्वारा जमा करवाए जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आईटीआई के द्वारा जमा करवाया जाएगा तो आपको अपनी CBT एग्जामिनेशन फीस हो सकता है आप लोगों से वो लोग मांगे। तो यहाँ पे देखेंगे CBT एग्जामिनेशन के लिए कब से है, फॉर्मेटिव असेसमेंट मार्क अपलोड होगा आपका, ये 30 जून 2024 से लेकर 8 जुलाई 2024 तक होने वाला है। फिर उसके बाद आपको अटेंडेंस मांगा जाएगा डीजीटी के द्वारा, सभी कैंडिडेट का अटेंडेंस मांगा जाता है, ये भी 30 जून से लेकर 8 जुलाई तक होने वाला है। Practical की एग्जाम फीस और स्टेटस अपडेट होगा, ये 30 जून से लेकर तेरह जुलाई 2024 तक आईटीआई के द्वारा होगा। उसके बाद CBT एग्जाम फीस सबमिट किया जाएगा 30 जून से लेकर 13 जुलाई के बीच, ठीक है। सारी चीज़ें हम आप लोगों को बताएंगे कि आपको एग्जाम फीस कैसे जमा होगा। आप लोग बस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे जैसे होगा सारा इन्फॉर्मेशन आईटीआई के द्वारा मैं आप लोगों को प्रोसेस में बताता रहूँगा। अब यहाँ पे देखिए Practical एग्जामिनेशन की एक्टिविटी शेड्यूल दिया हुआ है। तो Practical एग्जाम के लिए सेंटर मैपिंग किया जाता है, वो 13 जुलाई से 16 जुलाई होगा। यानी कि मैपिंग का मतलब है कि Practical कहाँ कहाँ सेंटर पे करवाया जाएगा, ये शेड्यूल बनाना ही मैपिंग कहलाता है। दूसरा है Practical एग्जामिनर रजिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट प्रीफरेंस अपडेट किया जाएगा, यानी कि जो Practical एग्जाम लेने के लिए एग्जामिनर होंगे वो तीन जुलाई, तीन जून 2024 उसके आगे एग्जामिनर सिलेक्ट किया जाएंगे। उसके बाद Practical examiner examiner mapping and approval होगा, जो भी एग्जामिनर है उनके लिए अप्रूव किया जाएगा कि आपको इस आईटीआई में ये एग्जामिनर बन के जाना है। वो 16 जुलाई से 30 जुलाई के बीच होने वाला है। नोडल आईटीआई इसका निर्धारित करेगा। और Practical हॉल टिकट डाउनलोड यानी कि एडमिट कार्ड Practical के लिए डाउनलोड 17 जुलाई 2024 से 5 अगस्त 2024 के बीच आपका होने लगेगा, ठीक है, Practical एग्जामिनेशन के लिए। उसके बाद Practical एग्जाम 1 अगस्त से लेकर 5 अगस्त के बीच सभी स्टेट में होंगे। उसके बाद जो भी Practical का मार्क होगा उनको एंट्री की जाएगी, वो 1 अगस्त 2024 से 7 अगस्त 2024 के बीच में एग्जामिनर के द्वारा। उसके बाद entered Practical mark approve nodal ITI के द्वारा किया जाएगा 1 अगस्त 2024 से लेकर 15 अगस्त 2024 तक नोडल आईटीआई के द्वारा किया जाएगा। उसके बाद entered Practical mark approve state के द्वारा किया जाएगा, हर एक स्टेट अपना एससीवीटी के द्वारा एनसीवीटी को भेजता है, वो अप्रूव 1 अगस्त से लेकर 20 अगस्त के बीच होगी। CBT एग्जामिनेशन के लिए देखिए तो CBT exam जो होगा वो CBT exam सेंटर मैपिंग यानी कि CBT exam के लिए सेंटर बनाया जाएगा 14 जुलाई से लेकर 28 जुलाई सभी स्टेट एग्जाम एजेंसी को यहाँ पे नोटिफाई की जाएगी। उसके बाद CBT हॉल टिकट यानी कि ये CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए आपका एडमिट कार्ड 1 अगस्त से 27 अगस्त के बीच आ जाएगा। उसके बाद CBT exam आपका यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट 7 अगस्त से लेकर 27 अगस्त के बीच चलेगा डीजीटी के द्वारा। उसके बाद रिजल्ट जो आएगा आप लोग का 5 सितंबर 2024 को डीजीटी के द्वारा आएगा, ठीक है। तो ये आप लोग नोटिफिकेशन टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए ITI exam की तैयारी आप लोगों को बिल्कुल करना है तो कैसे करेंगे उसके लिए मैं इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। और यदि आप ITI Exam 2024 की अच्छे परसेंटेज से लगभग लगभग आप बहुत बेहतरीन परसेंटेज से पास होना चाहते हैं, 100 में 100% लाना चाहते हैं, तो Success Career मोबाइल ऐप को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आपको आईटीआई कोर्स मिलेगा। इसमें आईटीआई कोर्स के अंतर्गत आप जाएंगे तो बहुत सारे कोर्सेस आप लोगों को आईटीआई से रिलेटेड मिल जाएंगी। जैसे यहाँ पे देखेंगे जैसे यहाँ पे देखेंगे ITI Fitter Theory 1st year CBT exam mock test आपको यहाँ पे मिल जाएगा। क्या क्या कंटेंट मिलेंगे वो भी आप लोग देख लीजिए। जब इसको आप लोग ओपन करेंगे ना जब आप इस सभी कोर्सेज को ओपन करेंगे तो इसके अंतर्गत आप लोगों को यहाँ पे लाइव रिकॉर्डेड टेस्ट आपको पेमेंट करने के बाद यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रीशियन फर्स्ट ईयर के लिए सत्रह टेस्ट हैं। अगर सत्रह टेस्ट लगा लेते हैं तो आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में जो अड़तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपका तैयार हो जाएगा। उसके बाद एम्प्लॉयबिलिटी के लिए यहाँ पे सोलह टेस्ट बनाएंगे हैं, उसके सोलह फाइल्स हैं, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। उसके बाद first year workshop calculation science आपको नोट फाइल और नोट टेस्ट मिल जाएगी। उसके बाद आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग की सीबीटी एग्जाम के लिए यहाँ पे इंजीनियरिंग ड्राइंग मिल जाएगा और उसका टेस्ट मिल जाएगा और उसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोग इसे ज्वाइन करके अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल कम फीस में आपकी तैयारी बेहतरीन हो जाएगी, बस आप लोगों को प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। और साथ में आप लोग व्हाट्सअप और टेलीग्राम चैनल में बोल रहा हूँ, भूलिएगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल में बारह हज़ार से अधिक, बारह हज़ार पाँच सौ से अधिक कैंडिडेट को डायरेक्टली लाभ मिलता है। जैसे मैं वीडियो अभी बना रहा हूँ, इससे पहले मैंने पीडीएफ आप लोगों को भेज दिया है, तो आप लोगों को पीडीएफ हो गया या कोई भी नोटिफिकेशन हो गई, वीडियो बनाने से पहले आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाती हैं, क्योंकि वीडियो बनाने में आप लोगों को पता है ना समय लगता है, फिर उसको पब्लिश करिए तो बहुत सारा समय लगता है, जो कि आप लोगों को उससे पहले ही इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद। और हाँ, अपनी तैयारी जमकर करिएगा, और किसी तरह की भी क्वायरी हो एग्जाम से रिलेटेड, आपका रिजल्ट से रिलेटेड या तैयारी से रिलेटेड, तो आप लोग पूछना जरूर ना भूलिएगा। और दूसरी चीज़, अगर आप कैरियर से रिलेटेड परेशान हैं कि आईटीआई के बाद क्या करेंगे, तो आप मुझे इंस्टाग्राम से जुड़े आइए, उस पर मैं आप लोगों को हेल्प करता रहूँगा, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर जुड़ जाइएगा, और किसी तरह की भी क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ, सारा अपडेट आईटीआई से रिलेटेड बताता रहूँगा, पल पल की खबर आप लोगों को मिलती रहेगी।